तो आज नेशनल इंकम के बहुत बहुत इंपोर्टेंट क्लास है क्योंकि आज की क्लास में आप समझेंगे कि फॉर्मूला किस तरीके से नेशनल इंकम में क्रेट करते हैं और नेशनल इंकम के जो ठर्म सेर्स को किस तरीके से रीड करते हैं For example, जैसे आप अपने सामने स्क्रीन पर देखें, तो बहुत सारे आपको इस तरह के देखने को आपको मिलते हैं, Like NDP at FC, GNP at MP, NNP at FC, NNP at MP, GNP at FC, NGP at MP, NDP at MP, तो इस तरह के से आपको बहुत सारे टर्म्स नेसनल इंकम में देखने को मिलते हैं, सभी चीज अलग-अलग है, यह सब कुछ बिल्कुल एक दूसरे से डिफरेंट है, लेकिन आप इसको समझे, मैं आपको सबसे पहले यही एडवाइस करूँ, जो पीछे क्लासी समभारी हुई है, जिसके अंदर मैंने आपको depreciation का रोल बताया था, जिसके अंदर मैंने आपको NFIA का रोल समझाया है, और मैंने आपको NIT का रोल समझाया है, पहले आप पिछली क्लासीस में जाकर के उन चीज़ों को अच्छे से समझ लें, उसके बाद ही इस क्लासीस को आप समझ पाएंगे, दरवाइस इस क्लास को आपको समझने में बहुत दिक्कत होगी, ठीक है, देकि मेरे सामने जो बच्चे जुड़े हुए हैं, जो बच्चे लाइव हैं, जो पेड में हैं, जाहिर सी बात है, लास क्लासी मेरे समने जुड़े हुए थी, तो यह अच्छे समझ पाएंगे, तो मैं continue करता हूँ इसको, हाँ जी, सबसे पहले आपके मन में सवाल तो यह आया, कि सर, formula बनाना तो बात की बात है, पहले तो हमें यही नहीं मालूम कि हम इसको read क्या करें, इनकी full form क्या है, किस तरके इसको हम पढ़ें, तो आईए मैं सबसे पहले आपको एक बात बता जिता हूँ कि इसको कैसे आपको read करना है पहले समझते हैं इस चीज़ को जिसे माल लीजे सबसे पहले आप read कैसे करेंगे तो हमेशा जो तीन letter होते हैं देख रहे हैं आप सब में कितने चीज़े हैं तीन letter हैं सब में एक चीज़ common है अगर आप देखें तो सब में तीन letter हैं एक तो आपका first, second and third पी तो आपका हर जगे common हैं अगर आप पी की बात करें तो पी आपको हर जगे common मिलेगा इसको लेकर कि तो कोई चिनता का विशे नहीं होना चाहिए मैं बतायता हूँ कि P stand for क्या होता है P stand for product सबजे या नहीं समझे बच्चे तो P क्या होता है product होता है तो सबसे पहले आपके मन में P related कोई भी दुविधा नहीं होने चाहिए clear है अब 3 letter मैं किसकी बात कर रहा हूँ मैं फिर से बतायता हूँ 3 letter कौन कौन से है यह first letter, second letter and third letter first letter, second letter and third letter first letter, second letter and आपका third letter first letter, second letter and third letter, first, second and third, सरफ आपको इन तीन लेटर पर focus करना है इसलिए मैं आपको यहाँ पर सबसे पहले इन तीन लेटर के बारे में ही बता जिता हूँ कि ती लेटर कौन से क्या होते हैं देखिएगा always धान नखें इस पात का कि जो first letter है आपका first letter दो चीजों को denote कर सकता है अगर G और N तो G stand for first letter आपका या तो जो first letter होगा या तो वो आपके gross को represent करेगा या फिर वो आपके net को या तो जी या फिर आपको इन दोनों में से कोई एक मिल सकता है तो जी मेंस आपका gross और N मतलब को आपका क्या हो गया नेट हो गया एक बाते बताओंगा बड़े patience से बस देखते जाए सब को समझ में आएगा आपको अगर मैं second letter की बात करूँगा clear है तो second letter पे आपको दो letter आपको second number पे आपको दो letter देखने को दोनों में से कोई एक letter देखने को मिल सकता है एक आपका D और एक आपका N तो second letter पे जो आपका D होगा तो D stand for आपका domestic होगा B, Stand for Domestic होगा और आपका N से आपका जो है यहाँ पर National बनता है Clear है? और आपका एक letter है आपका P, जो कि Common है, Product मेरी बात समझे, Clear है? तो 3rd letter की मैं बात कर रहा हूँ, 3rd नमबर पे चलिए 3rd पे मैं आपको यहाँ पर एक बात और Clear कर देता हूँ कि 3rd पर आपको जो है दो चीर देखने को मिलेंगी 3rd पे तो वैसे आपको पता है कि P, चलिए मैं बताईता हूँ आपको कि आप 4 letter मान लिए, ठीक है, कोई बात नहीं तो P, अब P, Stand for क्या होगा आपका, P, Stand for होगा Product Clear है, समझ गए, मैं इन सब को क्या कर देता हूँ मैं आप से ही कुताईता हूँ कि चलिए, 4 letter का मैंने बना दिया टोटल, ताक कि आप कोई Confuse नहीं रहेंगे 1st, 2nd, 3rd and 4, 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 Clear है जी, यह P, 3rd और यह 4 है यह 3rd है, यह 4 है, यह 3rd है और यह पूरा 4 है तो अब आपका बारी है कि सर्फ 4th letter पे क्या हो सकता है 4th letter पे आपको जो है 2-6 देखने को मिलेगी 4th letter पे, 4th letter पे एक आपका जो है FC, 4th letter की मैं बात कर रहा हूँ fourth letter पर आपको दोची देखने को मिलेगी एक आपको या तो FC या तो आपको MP देखने को मिलेगा बात समझे बात करता हूँ FC means क्या होगा आपका factor cost पहले मैं आपको read करना सिखा रहा हूँ ठीक है उसके बाद मैं आपको बाद में बताऊँगा कि कैसे formula बनाते है market price पहले आप read करना सीख लीजिए अब आपको समझ में आया तो first letter gross या net को represent करेगा ठीक है जी second letter आपका domestic या national को represent करेगा और third तो P, P stand for product and fourth letter आपका जो है आपका FC या MP होगा FC mean factor cost और MP मतलब market price पहले इन चीज़ों को आप अपने mind में store कर ले 10 second के लिए मैं आपको समय दे रहा हूँ 10 second का समय आप इस बात को store करे देन मैं आपसे वो पूरा का पूरा लिखवा हूँगा कि चलिए इसको लिखें ये क्या है देखे ज़रा तो आपको अच्छी से पता लग गया कि टोटल आप किसी भी चीज़ को देखेंगे नेशनिकम में तो चार आपके जो है मैंने उसमें नमबर में decide कर दिया है first always आपका gross या net को represent करेगा second number का आपका हमेशा आपका domestic and national को represent करेगा third P4 product अब चलिए इसको लिखते किस तरीके से आपको read करना मैं सिखा रहा था तो अब आप मुझे बोलेंगे क्लियर बोलेंगे या कमेंट में आप लिखेंगे मेरे साथ साथ मैंने for example लिखा यहां पर आपके सामने GDP at MP इसको बोलते हैं at MP तो बताए फुल फॉर्म क्या हुआ इसका बताए आप आप जो है कमेंट में लिखें इस चीज़ को साथ साथ ठीक है तो जी पहला लेटर किसके लिए होता है gross या net तो यहां तो क्या हो जाएगा यह gross हो गया इसको बोलेंगे gross बी second letter होता है या तो domestic या तो national तो second letter पर हमारा क्या हो गया यह हमारा हो गया domestic और third letter always क्या होता हमारा product और हमारे पास में MP at market price बात समझे जी read करना आपको आया है पहले आप यह बताए gross domestic product at market price clear है न बिल्कुल सही clear है चलिए अब मैं और भी यहां पर लिख रहा हूँ आप पहले practice कर लेते न अब हम यहां पर लिख रहा हूँ आपका GNP at MP इसको ज़रा लिखें आप क्या लिखेंगे first letter तो gross और net तो यहां पर भी क्या लिखेंगे आप यहां पर भी आप लिखेंगे gross and second आपका यह तो national होता है यह तो domestic होता है तो यहां पर आप क्या लिखेंगे इसके लिए national और P stand for product क्या लिखेंगे और यहां पर आपका होता है या तो gross या तो net तो एन यहां पर स्टेंड फोर क्या है नेट है इसकेंड लेटर पर जब नेट होता है ना तब वो नेशनल बनता है यहां पर आपका होगे domestic clear है और P for product and यहां पर FC means at factor cost at factor cost इस बात को समझे clear है अब मैं यहां पर बात कर रहा हूं किसकी इसी तरीकी से हम बात करते है क्या लिखा आपने इसके बारे में net national product at factor cost बिल्कुल कर नेट नेशनल नेट domestic product है बिटा है हाँ domestic product at factor cost ठीक है जी बिल्कुल सही नेशनल domestic product बच्चे गलत है first letter पे यह जो आपका domestic और national जो domestic मतलब जो घरेलो और national मतलब रास्ट है यह आपका जो है चलिए अब मैं यहाँ पर आपसे यह जानना चाहता हूं जरा आप इसको लिखे एनन पी एट एमपी इसको क्या लिखेंगे आप जरा बताए एनन पी एट एमपी को आप क्या लिखेंगे अब इएनन पी एट एमपी को आप क्या लिखेंगे दो-тीन चीज़ें है उसको आप लिख लिखेंगे कि देखिए बच्चे कि यहां पर क्या है आपके पास में न पी एट MP इसका क्या मतलब है आपके पास में एन फर्स लेटर है तो कि यह बतार यागर नेट एंund सेकिंड पर एन का मतलब होता है नैशनल फट तो अल्वेस प्रोड़क्ट होता है एन एट मार्केट प्राइज अब यहाँ पर देखें आप N4 आपका नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट एट अब आप सभी बच्चों को अच्छे से Terms को read करना आ गया यह बताइए पढ़ना आ गया सबको अच्छे से Terms को अब आप read कर सकते हैं बताएं जरा ठीक है अब आप अच्छे से इसको read कर सकते हैं तो यहाँ पर आप मैं थोड़ा सा आपको और आपको आगे लेकर के जाता हूँ और इस बात को मैं बार बार आपको अवेर करवाऊँगा कि मैंने इक बात को पहले अलड़ी लिखवा दिया है और आप भी इस बात को जानेंगे कि जो आपके पास में मैंने बताय था कि first letter जो है आपका किसको रिपसंट करता है या तो gross को या तो net को ठीक है, अब मुझे बताएं इसमें से कि depth किसमें include होता है, आप यह बताएं, comment करने बताएं, first letter, हमेशे ध्यान रखना बच्चे, कभी भी first letter को change करना हो, हमेशे ध्यान रखना first letter को change करना हो, तो आप किस हत्यार का इस्तेमाल करेंगे, always first letter को change करने के लिए, आप जिस भी ची करने के लिए करोगे, एक बात ध्यान रखेगा, depreciation का second letter को change करना या fourth letter को change करने के लिए यूज नहीं होगा, third letter तो कभी change होता ही नहीं है, तो आपको पतलगा depth का role कहा है, आप मुझे एक बाद बताएं, कहां पर है depth का role, first letter को change करने में, और मुझे बताएं कि depth किसमें होता ग्रॉस में depth include होता है, पता है न आपको, और net के अंदर depth include नहीं होता है, ये छोटोटी बाते अभी आपको लगेगा सर क्या बता रहे हैं आप, लेकिन आपको लगेगा कितना आसान हो गया, और हमेशा धान रखेगा, कि कभी भी अगर आपको first letter में कोई भी changes करना हो, आप को तो किसका आप इस्तेमाल करेंगे, आप इसमें always किसका इस्तेमाल करेंगे, first letter को change करने के लिए, आपका depth का use होगा, depreciation का use होगा, इसको हम जो है, depreciation को क्या-क्या बोलते हैं, ये भी धान नख्येगा, डेप को हम जो है, एक तो ये बोलते ही बोलते हैं, इसका एक alternate नाम और है, वो है consumption, depreciation को, consumption of fixed capital, fixed capital, clear है, मूले हरास और इस्थाई, इस्थाई पुझी का उपभोग, इसको क्या बोलेंगे हम, इस्थाई, पुझी का उपभोग, उपयोग हो गया, ये तो गलती से, कोई काफी टाइम हो गया है, हिंदी दिखने आदत नहीं रही है, उपभोग, clear है जी, बात समझे, depreciation का alternate name क्या है, इस्थाई है, consumption of fixed capital, मतलब जो fixed capital का consumption हो रहा है, उसको टूट फूट आ रहा है, उसे बोलता है, consumption fixed capital, हमेशा ध्यान रहेगा, clear है, चलिए, यहाँ पर आप थोड़े से questions की practice कर लें, हमेशा इस बात का ध्यान रखेगा, हमेशा ध्यान रखेगा, जो find करना है left में और जो given है वो right में, clear है, मैं फिर से आपको बोल देता हूँ, यह बात धान रखें, हर एक बात लिख पाँगा, जो find, मुझे पता है, आप लोगों के बारवी के अंदर पुरा course आपने अच्छे से क्या होगा, एक national income ही topic ऐसा होगा, सभी 100% यह बात नहीं है, पर maximum बच्चे को साथ में कि यही चेप्टर थोड़ा सा problem create इसे ही नहीं किया होगा, पर वो आप भूल जाइए, अब आपकी कोई problem नहीं देगी, जो find करना है, जो find करना है, उसे left में रखेंगे, ध्यान रखेंगा, left में रखेंगे, और जो given है, जो given है, उसे always right में रखेंगे, मेरी बात समझे, मैं क्या कहना चाहरा हूँ, example के लिए आप मुझे बताएंगे, बच्चे, मैंने लिए domestic और first letter है ये, ठीक है न, clear है, first letter है, net है, आप confused न, मैं लिए देता हूँ, net and domestic, अब बताएंगे मुझे इसमें से find क्या कर रहा हूँ मैं, आप बताएंगे मुझे पहले मैं find क्या कर रहा हूँ यहाँ यहाँ पर, domestic find कर रहा हूँ यहाँ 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 पर मैं यहाँ यहाँ पर, sorry, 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 हाँ जी, first letter की बात है, बताएंगे जरा, मैं find क्या कर रहा हूँ यहाँ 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 पर, gross find कर रहा हूँ यहाँ यहाँ पर, मैं net find कर रहा हूँ, बताएंगे जरा, क्या चीज मैं यहाँ पर find कर रहा हूं gross या फिर net क्या find कर रहा हूं यहाँ पर मैं gross या फिर net जल्दी से comment करें यार quick response करें क्या है यहाँ यहाँ दो तो हूEL झाल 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 आरिया वाज आपको देखेगा मैं यहाँ पर जो है find क्या कर रहा हूं बच्चे यहाँ पर मैं जो find कर रहा हूं वो मैं find कर रहा हूं growth ठीक है और net given है और जो आप find कर रहे हैं आपका focus उस पर आजाना चीए असलिए मैं यहाँ पर एक अपने मन में रखने के लिए समझाने के लिए पेपर में आपको नहीं मनाना है start अब बताइए फर्स्ट लेटर को change करने में किसका use होता है always depreciation का और किसी का कोई इस्तेमाल नहीं होगा तो अब आप देखेगा depreciation क्या करेंगे आप दोई गुणा भाग तो होता नहीं है चप्टर में जमा होता या तो घटा होता है और जो भी काम करेंगे यह कहां करेंगे आप जहाँ पर चीज़ें आप और गिवन है वहाँ पर को होना भाग तो होगा नहीं तो ग DD तो अप्ताइक को प्लस करना या मैनिस करना तो आपको फोकले पोले रहना चाहिए कि लख पाले से पूछो बहाई साहब आपके पास में डैप यहां मेरे में आप लाखें मिल आ तो इसको भी दे दो यह कहता है नहीं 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 है तो इसको मत दो इससे मानिस ग्रॉस्त caffeine क्या आप में एंक्लूड आपके क्लूड है क् रखता हूं तो बस फिर क्या करेंगी फ्लास डेपका का देंगे कहानी खिर से के रेंदा क्लिय viol करना है और जिए नहीं और क्या दिवन है ये बताई दिरा तो यहां पर मुझे find क्या करना है यहां पर मुझे left वाला find करना है नेक्ट करना है और यह given है अब इससेगी फस्ट किसी बच्चे को आगे बड़े, चलिए, इसी तरीके से अब मैं आगे आता हूँ, second letter के उपर, अपनी कहानी, second letter के उपर मैं लेकर के आता हूं मेटा, second letter में आप देखेंगे यहाँ पर, कि दो word होते हैं हमारे पास में, या तो हमारे पास में domestic होता है domestic या फिर n second letter पर है तो उसका मतलब national होता है clear है अब आप मेरी पहले बहुत बताएंगे domestic इसमें हमेशा use किसका होता है हमेशा जाना करना second letter में कभी भी changes करना हो तो n f i a n f i f a भी बोलते हैं लोग बड़ आप n f i a भी बोल सकते हैं ठीक है तो domestic में सबसे पहले मैं बात करूँगा क्या इसमें n f i a शामिल होता है तो मैं लिख देता हूँ इन बातों को कि इसमें domestic में इसमें n f i a include नहीं होता है नहीं होता है ये बात में पहले भी लिखवा चुका हूँ बड़ फिर ते लिख लिजिए और इसमें इसमें n f i a include नहीं होता है और इसमें फ i a include होता है और कभी सेकंड लेटर को चेंज करो को तो किसका यूज करोगे आप आप आलवेस किसका यूज करेंगे आप आलवेस यूज करेंगे आप आप प्लस भी होगा तो जोड़ने मैं इसे करने मेरी बास समझें नहीं समझें अलग से मैंने आपको दे दी है अलड़ी पढ़ा चुका हूं मैं तो चलिए मेरा सवाल आपके सामने फिर से वैसे खड़ा हो यहां पर मैं लिख रहा हूं दो में स्टिक दो में स्टिक और राइट में मैं लिख रहा हूं नेशनल अब प्यारे बच्चों यह बता दो मुझे कि क्या फाइंड करना है और क्या गिवन है बताओ चल्दी से बताओ कि क्या फाइंड करना है और क्या गिवन है बताए जल्दी से बताईए वड़ण तेजी सवर्पुर्ति के सातव करना है और क्या गिवन है कुईक अए ऑच्छे जल्दि से कुलो रिस्पोंस है चलो मैं बताँ फिर को टमेस्टीक फाइंड करना है टमेस्टीक एक बच्चा रीप्लाई करा रेना के कारिये कि फान तर्लेफ्ट व लजवालवपdefined्गरना के galaxy समझें? कौन सा find करना होता है हमें? हमें left वाला find करना होता है domestic find करना है और right वाला given होता है जो find करना होता हो left में अब वही बात है second letter है तो मैं death के बारे में नहीं तुछूँ बा, मैं सिर्फiche all letter में सोचता हूं, depth के बारे में, clear है, पर हमें यही करना है, second letter कभी भी आजा है आपके सामने, उसको change करना है, तो आप यहाँ पर किसके बारे में आप plan करेंगे, यहाँ पर आप plan करेंगे, nfia के बारे में, वही सवाल, क्या इसमें NFIA होता है, इसमें NFIA नहीं होता है, तो यहाँ पर भी नहीं रखना है, NFIA, मेरी बात समझे, क्लियर है, कोई डाउट किसी बच्चे को, चलिए, अब मैं आपसे फिर से, वही एक सवाल खड़ा कर देता हूँ आपके सामने, उमीदा आप बताएंगे, क इसको change करो, national को domestic में convert करो, कैसे करेंगे, बताएंगे जरा, जल्दी से, quick response and final answer आप करो इसका, जल्दी से करो, क्या करने वाले हैं, आप यहाँ पर domestic के अंदर, जल्दी answer करें अपना, हां जे, चले जल्दी देखें, आप देखेंगे, second letter है, तो भाई यहाँ एक सोचना भी मत, second letter है, तो यहाँ NFIA का ही रोल होता है, बस, अब वो add या subtract, इस से पूछेंगे, आपके पास में NFIA होता है, बिल्कुल होता है, तो क्या करेंगे, इसको भी दे देंगे, plus NFIA कर देंगे, बच्चे, मेरी बास समझे या नहीं समझे, clear है, यह बास समझ में आ गई, चलिए, अब आगे हम पढ़ेंगे, किसके बारे में, अब तो बस आपका रास्ता बहुत आ अब आपके प्यारे बच्चे, अब हम किसके बारे में पढ़ने जा रहे हैं, लाला, अब हम पढ़ेंगे, कौन सा कलर लू, तो थोड़ा सा और आपको अच्छा लगे, यह अच्छा लगेगा, लाइट आ रहे हैं, ग्रिन लेच चुका, येलो लेच चुका, औरेंज चलते हैं, चलिए, हाँ जी, देखें, एक हमारे पास में क्या है, मार्केट प्राइस, और एक क्या होता है हमारे पास में, फेक्टर कोस्ट, ठीक है, थर्ड लेटर की में बात कर रहा हूँ, तो थर्ड लेटर की में बात कर रहा हूँ यहाँ पर, तो एक में मार्केट प्र इसकी बात करूँगा और एक में बात करूँगा सेक्टर कोस्ट हमें से ध्यान रखिए का थड़ लेटर के लिए क्या बनता है थड़ लेटर को थड़ लेटर के लिए जिस चीज का इस्तेमाल के जाएगा उसका नाम होता है NIT stand for net indirect tax क्या होता है indirect tax minus subsidy मेरी बात समझे या नी समझे NIT कैसे बनता है बताया था ने मैंने आपको कैसे बनता है आपको मैंने पहले already classes दी हुई है ठीक है indirect tax minus subsidies क्लियरे जी बात समझे क्लियरेने इसको अपरतेक्ष कर और अनुदान कहते हैं अब देखेंगे जरा मारे पास में market price है और क्या यह factor cost है अब आप बताएंगे थर्ड़ लेटर कभी थर्ड़ नीस और यह फोर्थ लेटर की में बात कर रहा हूं आपसे फोर्ट लेटर की बात कर रहा हूं थर्ड़ तो product हैता है सेम होता है कभी chain नी होता है अब मैं बात करता हूं NIT की तो अब बताएंगे जरा कि इसमें सुन्दर सुन्दर लिखोंगा चली है इसमें एन आइटी शामिल इसमें एन एटी इंक्लूड होता है ठीक है और इसमें NIT Include नहीं होता है समझे या नहीं समझे ख्लिर है ये बात ओलेड़ी चर्चा में आच चुकी है अब ये देखो मेरे लाल को देखो मांसी क्या फार्मला बना दिया अपने आप यहीं चीज मैं चाहता हूं कब तक पढ़ाई को बोज बना करके सर पर ले करके घुमेंगे कि याद करना है फेपर में करना है इंजोई कीजे यार यहीं तो मैं चाहता हूं बच्चों से कि बच्चे बिल्कुल बड़न में ना रहे क्लास देखे कहानी खतम एक गंटा आप दे रहे हो मुझे बात खतम होगी न आप कही पढ़ना बस गो थूरू हो एक बार पंदी तो अब मेरे इशारे को आप समझ चुके हैं कि फेक्टर कि यहाँ पर इसमें क्या करना चाहिए फॉर्ट लेटर है तो इसमें तो यहां प्ल जाये कोई रोल होगा बोड़ाये इन आपने क्या कर दिया यह बस ठीक पांच मिनिट के अंदर ऐसा होने वाला है आप हेरान हो जाओगे अपने आपको छूके देखोगे और मैं इतना चमतकारी हूं क्या बस पांच मिनिट में आपको ऐसा लगने लगेगा चलिए जए अब देखिएगा पात है एनिट होता अ कि बिल्कुल भी नहीं होता है नहीं होना चाहिए नहीं भी Broken और इसी तरीके से हम अगर आप देखेंगे तो मैं लिखता हूं मार्केट प्राइज और इनिफेक्टर कोस्ट आपको ये फाइंड करना है एनिटी का यूज करना है तो इसमें एनिटी होता है या नहीं होता है पूछो कि भया एनिटी आप रखते हो अपने पास में हां रखता हूं तो भया फिर आप क्यों चुकोगे इसको दो न फिर मेरे बात समझे या नहीं समझे अब मेरे प्यारे अब बात है उस चमतकार की जिसकी मैं आपको प्यारे बता रहा था कि अब आप जो है बड़े अच्छे तरीके से एक चीज पर काम करने वादे मेरे लाल GDP at FC equals to NNP at MP देखिए भाइता आपको क्या find करना है आपको क्या find करना है जल्दी से बता दें आप क्या find करना है आपको यहाँ पर find क्या करना है बताएं ज़रा आपको यहाँ पर find करना है GDP at FC find करना है और given क्या आपको given आपको NNP at MP है आपका ठीक है given अब आप कैसे करेंगे आप एक एक letter पहले first letter को change करेंगे फिर second letter को change करेंगे थर्ट तो change होता नहीं फिर fourth को change करेंगे एक एक letter करते वे change करते चले जाओ जब first letter को change करो करेंगे तो आपको NFI का इस्तेमाल करना है और जब fourth का change करोगी तो आपको एक इस्तेमाल करना है कैसे जैसे पहले बताए मैंने वैसे जल्दी से तेजी से आप जड़ा change करके मुझे बताओ clear है जल्दी से बताए पूरा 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 format बनाए आप इसका पूरा लिख फास्ट करें जड़ा जल्दी से करें चली मैच करेंगे बहुत दोई बच्चे कमेंट करें यह तो यह गलत बात है आप आप कमेंट करने में ऐसे पिर आप को चीज़ेश दिखत करेंगे देख़िएगा मैं पहले फिर टे में रिफिर टे दिफर्न sent επ wonderful से ल्टे करने की रिक्वाइड है अगर सेम होता तो लिए कोई भी min real नहीं नहीं हो ती ऐग्यान टॉज है तो इसमें डैप होता है प्लस क्या तरोगी ठीक है अब सेकिंड नेटर को चेंज करते तो एन डाही एक आई को फोर्थ प्र पे आए तो फर्फर्थ पे प्र दिफ्रेंट है है तो चेंज करने की requirement है तो कैसे होगा फोर्थ को चेंज करते हैं इस पर नहीं नाइटी तो माइनिस क्या करेंगे आप नाइटी करोगे बताओ क्या रट्टा मानने की जुरूरत है इसमें तो भाई साब हीना जी करते हैंगे मैने-स एन टी वेरी गुड बिल्कुल सही यहां पर रभी राज कहते हैं working at that कि a है आप यहां गलत है बस ट्रीप को मैंने करने में अड़ ट cótr- ट्रotta-ट्री यह ब्लोबसर यह बने क है कि अड़ को लग रहा है कि कुछ आप ने सीरी का यह और को याद करने की कोई जरूरत नहीं है मेरी बात समझे अभी तो नुमेरिकल पर आएंगे ना तो वहां पर हमें क्या फाइंड करने लिखा रहेगा और क्या गिवन है वो मैं बताऊंगा कि कैसे पता लगेगा फिर आप पर इस चीज़े फॉर्मॉला बनाना पड़ेगा ना कितना ही याद कर लोगे आप भूल जाओगे एक अन्फीजन हो जाएगा इसलिए समझाया है आपको परिबात समझे क् चलिए अब आप करेंगे इस काम को चलिए जरा यहां पर फार्मॉला क्रेट करो आप चल दीसे क्विक करो जरा जल्दी करें इसको इसमें मैंने बता दिया कि फर्स्ट लेटर क्या आपका बिल्कुल सेम है तो कोई चेंज नहीं है कोई चेंज करने के रिक्वार्मेंट नहीं है इसे डप को यहां रोली नहीं है इसके लेटर डिफरेंट है तो यहां पर आप क्या करोगें चेंज करोगें और लटके को निचे लेगा वह भी एनफाइए का यूज़ता है तो यहां पर एनफाइए दे दिया थर्ड कोई रोल नहीं फोट लेटर सेमिलर है तो कोई चेंज करें आपके सामने कुश्यन जल को कि अगरा तो यहां पर अगर हम करते हैं इस चीच को जो देखी कर फोस्ट लेटर अगर आप देखते हैं फस्ट लेटर्स भॉर्बिक्षा क्ँस से चेज्ज होगा यह बद रहें वुर्स भॉता बैकर फोर्टी बेदाHHHH Mr. Salt डाप करेंगे मौर्य जायं आपनेटी का यूज होना है इसके पास नहीं होता है तो मैनेस अइनाईटी मेरी बात सम्ज़े या नहीं समझे तो मैनेस यशी बिल्कूल सही सही बच्चों का सब्सक्राइब तो आपको मैंने formula बनाना चिखा दिया आगे मेरा और आपका काम दोनों का हो जाता है आसान इस chapter में मेरा समझाना आसान हो जाएगा आपके लिए समझना आसान हो जाएगा clear है जी अमीद करते हैं कि आपको आज चीक्लास अच्छे से समझ में आई होगी समझ में नहीं आई होगी तो आप मुझे अपने मन से पुकारिएगा मैं आपको आपके घर में आ करके भी आपको समझा दूँगा clear है अगर आप घर में बैठे हैं जहां भी हैं पार्क में हैं, मार्केट में हैं, शॉपिंग मॉल में जहां भी आप मुझे याद करेंगे बस अपने अंतर आत्मा से आप मुझे याद कीजेगा मैं वहाँ पर आपको जो है आकर के समझा दूँगा उसे अप्षय धाम का एप खोलिएगा उसमें अपने कोर्स पर जाईएगा और इस वीडियो को दुबारा देख लेजिएगा तो मैं आपके सामने साक्षात आ जाऊंगा क्लियर जी, सर हिंदी में आपने लिखा है इसकी वज़े से बहुत हेल्प मिलेगी हमें छीक जी क्लियर जी, कोई डाउट कोई डाउट बच्चो चलिये, नेस्ट क्लास में पॉर्मेट पढ़ेंगे उससे नेस्ट क्लास में ही नुमेरिकल को सॉल करने स्टार्ट करेंगे, तो अगली कक्षा नुमेरिकली कक्षा होगी, ठीक है जी